किचन में काम आने वाले ये 15 hacks आपके किचन की सारी मुश्किलों को दूर कर देंगे और एक बार आप इनको देखेंगे तो ज़रूर आजमाएंगे, तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ किचन के 15 hacks और ये hacks यकीनन आपने आज से पहले बिल्कुल नहीं देखे होंगे, तो पूरी वीडियो को वॉच कीजिएगा। कमेंट कमेंट सेक्शन में अपना फेवरेट वाला हैक ज़रूर बताइएगा। तो बढ़ते हैं हमारी बहुत ही प्यारी सी वीडियो की तरफ। और उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कीजिएगा।
सबसे पहला हैक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि घर में लहसुन को स्टोर करना बहुत ही मुश्किल भरा टास्क होता है। मैं बहुत सारे इसके hacks लेकर आती रहती हूँ। आज आपके लिए बहुत ही बढ़िया सा हैक लेकर आई हूँ। अगर तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में है तो बड़े से बर्तन में आपको इसको डालना है। सबसे पहले तो हमें ना क्या करना है, लहसुन को कलियों को चेक करना है। अगर कोई भी कली ख़राब है ना तो वो सारे लहसुन को ख़राब कर ही देगी और साथ के साथ जो बाकी सारे होंगे ना तो अल्टीमेटली उनकी तरफ भी बढ़ जाएगी। तो हमें सबसे पहले लहसुन को चेक करना है और मुझे जो कली ख़राब लग रही है उसको मैं अलग करती जा रही हूँ और बाकी जो है लहसुन को मैं डाल रही हूँ कांच के किसी बर्तन में। आप भी कांच के बर्तन में ही लहसुन को डालकर स्टोर कीजिएगा। बहुत लंबे समय तक स्टोर होता है। या तो आप इसको ऐसे ही डालकर फ्रिज में रख दीजिए और नहीं तो आप इसको कांच के बर्तन में कहीं पर भी रख सकते हैं। अगर तो अमाउंट कम है, जैसे मेरे पास बहुत ज़्यादा अमाउंट में लहसुन नहीं है तो ये कांच के बर्तन में स्टोर हो गया। अगर ज़्यादा अमाउंट में है तो आप पेपर वाले पॉलीथीन में डालकर इसको फ्रिज में रख सकते हैं। अगला हैक भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी घर में कोई कांच की बोतल आती है, जैसे कि ये शेज़वान सॉस है जो सभी के घर में ऑलमोस्ट पाई जाती है, और इसका जो हमें रैपर निकालने के लिए बहुत से हमें टिप्स फॉलो करने पड़ते हैं, खुरचना पड़ता है। मैं आपको बहुत ही सिंपल सा पानी वाला टिप बताना चाहती हूँ। सिर्फ पानी का यूज़ करने वाले हैं। जैसे आप कोई काम कर रहे हैं तब क्या कर सकते हैं, इसको दो घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दीजिए। तो मैंने एक डेढ़ घंटे के बाद इसको चेक किया, बहुत ईजिली जो रैपर था ना, ये पेपर रैपर था, वो ईजिली निकल रहा है और कोई कुछ पार्ट ना गम ज़्यादा लगी होती है। तो मैंने क्या किया, अपने जो है पीलर से इसको बहुत अच्छे से खुरच कर साफ़ कर लिया। बहुत इजीली साफ़ हो गया है। और इसकी बहुत ही बढ़िया बात मुझे ये लगी है ना, इसके ऊपर बिल्कुल भी गम नहीं चिपका था, जो कि बाद में हमें बहुत तेज़ी से खुरचना पड़े, ऐसा बिल्कुल नहीं था। बहुत ईजिली पेपर निकल गया है। कोई विनेगर, कोई बेकिंग सोडा को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, पानी में डिप करके रख दीजिए। नेक्स्ट हैक भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अभी रक्षाबंधन गई है तो हमें भी जैसे ये बहुत बड़ा जो प्लास्टिक का डिब्बा मिला था, इसमें बिस्किट्स है जो थोड़े से रहते हैं। अभी मैं बिस्किट्स को ट्रांसफ़र कर दूंगी। आप इस डिब्बे का बहुत ही बढ़िया तरीके से यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आप देख सकते हैं स्टोरेज कैपेसिटी बहुत है इसमें। जैसे कि बहुत ज़्यादा हमारे घर में कई बार खीरे पड़े रहते हैं, नींबू पड़े रहते हैं, ऐसी चीज़ों को ना आप पॉलीथीन के समेत इसमें डाल सकते हैं। पेपर पॉलीथीन है तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, मेरे पास अवेलेबल नहीं था तो मेरे पास नॉर्मल पॉलीथीन था तो मैंने इसमें डाल कर रख दिया है। आप इजीली इसमें बहुत सारी सब्जियाँ स्टोर करके रख पाएंगे और लंबे समय तक। पेपर पॉलीथीन में करेंगे तो वो ज़्यादा हेल्दी रहेगा, तो मैंने इसका एक आपको सोल्यूशन बता दिया है। नेक्स्ट हैक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि घर में जब भी हम नया झाड़ू लेकर आते हैं ना, तो नए झाड़ू में ना हमें थोड़ी सी जैसे झाड़ू की छाल कह सकते हैं, वो गिरनी शुरू हो जाती है। जब भी हम झाड़ू लगाते हैं तो ये बहुत ज़्यादा होती है। जब भी आप नया झाड़ू लेकर आए ना, तो आप क्या करेंगे, इसके ऊपर आप कोई भी गर्म चीज़ यूज़ करेंगे। जैसे कि मैं प्रेस का यूज़ कर रही हूँ, आप ड्रायर का भी यूज़ कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं प्रेस का ही यूज़ करना है। हल्का सा आप गैस के ऊपर भी कर सकते हैं, पर गैस के ऊपर थोड़े जलने की दिक्कत रहेगी, तो उस लिए ना मैं प्रेस का यूज़ कर लेती हूँ। और अच्छे से इसको हल्के से गर्म करना है और प्रेस पूरी मैंने तेज़ कर रखी है क्योंकि कोई भी जलने और ख़राब होने की तो दिक्कत है ही नहीं झाड़ू में। इससे क्या होगा ना, थोड़ी सी भी जो छाल होगी ना एकदम से बाहर आ जाएगी और बार बार आपको झाड़ू को साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो ऑलमोस्ट नए झाड़ू के साथ होती है। तो बहुत अच्छे से मैंने इसको प्रेस कर लिया है और बहुत अच्छे से जो है झाड़ू गर्म हो चुका है। और अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा झाड़ लेंगे। ये बहुत नया झाड़ू नहीं है और मैंने थोड़ा टाइम हुआ है इसको यूज़ करते हुए, तो जो भी छाल थी ना वो बाहर आ चुकी है। अब बारी आती है इसके अगले है कि इसको अब हम स्टोर कैसे करें, यानी कि इसके कई बार ना झाड़ू हमारा बाहर आ जाता है, डंडियाँ बाहर आ जाती हैं, फिर झाड़ू एकदम से बिखरने लग जाता है। तो मैंने क्या किया, आप रबड़ का यूज़ कर सकते हैं, सॉक्स का यूज़ कर सकते हैं, पर सॉक्स जो है थोड़े टाइम के बाद उतनी अच्छी नहीं रहती, गलनी शुरू हो जाती है अगर बार बार पानी लगे और फटनी भी शुरू हो जाती है। और रबड़ का क्या यूज़ होता है ना, रबड़ तो बहुत जल्दी ही पानी अगर पकड़ ले या फिर थोड़े टाइम के बाद मेल्ट होनी शुरू हो जाती है। तो मैंने ना इसका रैपर लिया था, झाड़ू के साथ ही आया था, उसको ही मैंने ना इसके किनारों पर थोड़ा सा ऊपर करके बांध दिया और थोड़ी सी प्रेस ऊपर रख दी। प्रेस से क्या होगा ना, जो लिफाफा है थोड़ा सा वो चिपकना शुरू हो जाएगा, चिपकेगा बहुत अच्छे से, गांठ बंधी होगी ना, तो उसके बाद इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। नॉर्मली आप इसको यूज़ कर पाएंगे और कभी भी ये ओपन नहीं होगा। तो ये ट्रिक ज़रूर आजमाइएगा। सॉक्स या फिर रबड़ के कंपैरिजन में ये ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है, तो आपके ऊपर है आप कौन सी टिप को अपनाना चाहते हैं। नेक्स्ट हैक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, अगर आपको आंखों की रोशनी को बढ़ाना है ना, तो हरी मिर्ची का सेवन सभी बताते हैं, पर हरी मिर्ची हम डायरेक्ट नहीं ले सकते। कई बार क्या होता है ना, स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो हर हम हरी मिर्ची का यूज़ कर लेते हैं, सब्जियों में तो करते हैं, पर कच्ची हरी मिर्ची खाने से भी हमें लाभ मिलता है। तो उसके लिए ना मैं बहुत ही बढ़िया सा हैक लेकर आई हूँ जो कि हमारे घर में होता रहता है। तो ये ट्राई एंड टेस्टेड हैक है। इसमें क्या करना है, आपको हरी मिर्ची का पेस्ट लेना है। पेस्ट में मैंने ऑलरेडी धनिया और थोड़ा सा नमक ऐड किया हुआ था, मिर्ची का पेस्ट बना लिया, उसमें डालेंगे मलाई। इसे आप परोंठी के ऊपर डाल सकते हैं, आलू वाली परोंठी के ऊपर डाल सकते हैं, नॉर्मल रोटी के ऊपर लेयर लगाकर डाल सकते हैं। अगर आप मिर्ची बहुत कम खाना पसंद करते हैं तो मलाई की क्वांटिटी ज़्यादा कर दीजिए।
बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा और इससे क्या होगा ना, रो हरी मिर्ची आपके खाने के थ्रू कंज्यूम होगी। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मिर्ची कम रखिएगा। अब बारी आती है बहुत ही ज़्यादा किफ़ायती हैक की। मैं इसको किफ़ायती कहने वाली हूँ क्योंकि सर्दी, ज़ुकाम, नाक बहना, ठंड, इन सब का एक रामबाण सोल्यूशन मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वैसे तो मैं अपने दूसरे चैनल पर बहुत सारी हेल्थ रिलेटेड वीडियोस भी पोस्ट करती हूँ, आप चाहें तो मेरे दूसरे चैनल किरण मिल्स को फॉलो कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको चाहिए दूध। यहाँ पर मैंने डेढ़ गिलास दूध लिया है, सौंफ ली है, मुलट्ठी ली है और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से उबालना है। बहुत सारी वीडियो मैंने पोस्ट की हुई हैं और ये जो सारे तरीके हैं हमारे घर पर यूज़ होते हैं, मेरी मदर इन लॉ यूज़ करती हैं, हम खुद पीते हैं। तो ये सारी चीज़ें ना आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करती हैं। जब आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी और फिर आपको ये कोल्ड एंड कफ बहुत ईजिली नहीं पकड़ पाते। तो पहले से ही अगर हम अपने आप को सेफ़ जोन में लेकर चलें तो बहुत सारी चीज़ों को हम ऑलरेडी टैकल कर पाते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया सा सोल्यूशन बताया है। ज़्यादा वीडियो के लिए मेरा दूसरा चैनल ज़रूर देखिएगा। अच्छे से उबाल आने पर ना जब दूध थोड़ा आधा रह जाए उसके बाद इसमें हल्दी आप ऐड कर सकते हैं। हल्दी पका भी सकते हैं पर मैंने एक्स्ट्रा ऊपर से डाली है। और बच्चे अगर हल्दी कम पीना पसंद करते हैं तो बिल्कुल आप पिंच डाल सकते हैं। बड़ों के लिए तो आप थोड़ी ज़्यादा डाल ही सकते हैं, एक चौथाई चम्मच। और इसको आप रात के टाइम ले लेंगे तो बहुत ही बढ़िया आपको हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे। इम्यूनिटी सभी को पता है बूस्ट होती है हल्दी से, मुलट्ठी से आपके गले में खराश की कभी दिक्कत नहीं आएगी, गला ख़राब नहीं होगा तो खांसी, जुकाम ये सारी चीज़ें बात की बातें हैं, बिल्कुल नहीं होंगी। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मुझे कमेंट सेक्शन में अपने प्यारे से कमेंट ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, घर में cleaning की दिक्कत आती रहती है। अभी हमारे घर पे सबसे पुरानी ना कैंची पड़ी थी, तो मैंने सोचा ये हैक ना मैंने कहीं देखा था तो मैंने कहा ट्राई करूँ। वैसे भी विनेगर और बेकिंग सोडा के बहुत सारे हैक मैंने आपके साथ शेयर किए हुए हैं। तो मैंने क्या किया, विनेगर डाला, पानी नहीं है इसमें, और नींबू के पील्स पड़े थे और बेकिंग सोडा के दो चम्मच डाल दिए। और उसके बाद मैंने क्या किया, कैंची को एक दो बाल दे दी इसी के बीच में डालकर। तो मैं भी इसके रिज़ल्ट्स देखकर हैरान रह गई क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से इसने कैंची को साफ़ कर दिया। अब हम क्या करेंगे, बहुत अच्छे से गर्म हो चुकी है, अभी थोड़ा सा इसको ठंडा करेंगे। अब ठंडी हो चुकी है, अब मैं क्या कर रही हूँ, नींबू के पील से इसको साफ़ कर रही हूँ। और आप देखेंगे कि एकदम से जो जंग है ना पुरानी, ये आई थिंक पंद्रह साल पुरानी कैंची मैंने साफ़ की होगी, बहुत इजीली साफ़ हो गई है। कुछ भी मुझे ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं है, बस पील से ना इसको मैंने रब ही किया है, जो भी जंग वगैरह था ना ऊपर वो निकलना शुरू हो जाएगा। उसके बाद आप इसको स्क्रबर से भी साफ़ कर सकते हैं। तो मैंने भी स्क्रबर ले लिया है, हल्का सा सर जो अपने विम लिक्विड है या फिर विम सोप है उसको लगाकर बहुत ईजिली मैंने इसको साफ़ कर दिया है। और अभी ये बहुत ही फास्ट वे में चल रही है, तो आपका टाइम कम लगे इसलिए मैंने इसको स्पीड कर दिया है, पर आप ही के सामने ये कैंची साफ़ होगी, बिल्कुल साफ़ होगी। तो ट्राई की ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये वाला हैक भी कैसा लगा है। और बस कैंची को साफ़ होने तक आप यहीं पर बने रहिएगा और बहुत से हैक्स आपका वेट कर रहे हैं आगे।
और ये जंग है ना बहुत ही ईज़िली जो है निकल रही है और मुझे बहुत ज़्यादा एक्चुअली में इसको रब करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। बहुत तेज़ से जैसे हार्ड रब करते हैं वैसा नहीं हुआ। बहुत ईज़िली रब किया तो बहुत ईज़िली निकला है। बहुत पुरानी कैंची भी थी। तो ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो चुकी है जैसे इसका ओरिजिनल कलर था। तो अगर मैं इसको एक बार और साफ़ करूँगी तो हल्का सा ये जो कालापन है ये भी उतर जाएगा। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप भी टेस्ट करके देखिए घर पर जो भी हैक्स आपको दिखाई देते हैं वो सच में वर्थफुल है या नहीं है। नेक्स्ट है कि हमारा लकड़ी से रिलेटेड वुडन स्टिक्स हमारे घर में पाई जाती हैं। तो कई बार क्या होता है ना स्पैचुला जो घर पर हो, हम मंगा कर रखते हैं तो उसकी जो प्लास्टिक की डंडी होती है नीचे जो हम स्टिक होती है उसको पकड़ने के लिए, कई बार ना वो मेल्ट हो जाती है। मेरे साथ तो बिल्कुल बहुत बार ऐसा हुआ है। तो मैंने क्या किया ना, लकड़ी की ही मैंने स्टिक बनवा ली। बहुत ईज़िली बन जाती है और किसी से भी आप बनवा सकते हैं। तो आप ऐसी लकड़ी की स्टिक बनवा कर बहुत लंबे समय तक अपने जो स्पैचुलास को चला सकेंगे। नेक्स्ट है क्या हमारे घर के वाइपर के लिए तो सभी के घर में ना किचन में एक छोटा सा वाइपर ज़रूर होता है, चाहे वो सिंक cleaning के लिए हो तो वो ना बहुत अच्छे से हम क्लीन नहीं कर पाते, तो इसको आप बहुत ईज़िली क्लीन कर पाएंगे टूथब्रश से। और साथ में चाहिए हमें कोलगेट, बस इसको अच्छे से रब कर देना है। कोलगेट एक मैं कहूँ कि मैजिक है। अगर मैं बेकिंग सोडा विनेगर को एक मैजिक मानती हूँ तो साथ में कोलगेट को भी मानती हूँ, क्योंकि cleaning पर्पसेस के लिए इतना ज़्यादा यूज़ किया जाता है। हमारे दांत को तो चमकाता है, यह बहुत सारी चीज़ों को चमकाता है, चाहे वो आप बोर्ड ले लीजिए और ये जैसे मैं अभी वाइपर को इसको साफ़ कर रही हूँ, छोटे वाइपर को, तो कई बार मैंने इससे सनमाइका भी बहुत अच्छे से चमका लिए हैं, ग्लास को चमका लिया है जो कांच के बर्तन होते हैं या कांच होता है, प्लास्टिक की चीज़ों को मैंने चमकाया है, तो बहुत सारी चीज़ों को मैंने इसे चमकाया और इतना बढ़िया रिजल्ट देता है ना। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। न्यूज़पेपर सभी के घर में ऑलमोस्ट होता ही है, पढ़ने के काम आता है, पर इससे ना आप बहुत ही बढ़िया सी यूज़ कर पाएंगे, जो घर की गंदगी है या दुर्गंध है उसको दूर कर पाएंगे। इसको क्या करना है, आपको हल्का सा गीला कर लेना है और उस एरिया पर रखना है जहाँ पर किचन में स्मेल आ रही है। तो वो स्मेल बर्तनों के साथ आती ही है। आप देखेंगे सिंक के साइड, तो सिंक के नीचे मैं रख देती हूँ जहाँ से स्मेल आ रही है। इससे क्या होगा ना, स्मेल बिल्कुल एकदम से चली जाएगी। मिक्सी जार को साफ़ करने के पहले भी मैंने बहुत से हैक आपके साथ शेयर किए हैं, तो इसमें से है एक, आप टूथ पेस्ट के साथ भी इसको साफ़ कर सकते हैं। सेकंड, आप इसको साफ़ कर सकते हैं अपनी टोमेटो सॉस से, और मैंने सिल्वर फॉइल का यहाँ पर यूज़ किया है। सिल्वर फॉइल बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, ये ब्लेड्स को भी तेज़ करता है। अगर आप ब्लेड्स में इसमें डालकर मिक्सी जार में सिल्वर फॉइल को डालकर थोड़ी सी अखबार डालकर और थोड़ा सा पानी डालकर इसको मिक्सी जार में पीसेंगे ना तो भी ब्लेड्स शार्प हो जाते हैं। चावल पीस लेंगे रो तब भी ब्लेड साफ़ हो जाते हैं। तो मैं बहुत ही बढ़िया इसको मानती हूँ। मैंने यहाँ पर जो है स्टील के स्क्रबर को यूज़ नहीं किया है तो मैंने सिल्वर फॉइल का यूज़ कर लिया है। अगर घर में कई बार स्टील का स्क्रबर ख़त्म हो जाता है तब उस सिचुएशन में आप जो है सिल्वर फॉइल को बहुत अच्छे से ना तोड़ मरोड़ कर उसको यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही बढ़िया स्टील स्क्रबर जैसी ही क्लीनिंग देगा, ये मेरी गारंटी है। उसके बाद इसको साफ़ कर लेंगे, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये चमक गया है। ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी, कई बार क्या होता है ना, हम चाहे हलवा बनाते हैं या फिर बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसमें हमें चीनी की रिक्वायरमेंट होती है, तो आप क्या कर सकते हैं, चीनी का सिरप बना कर रख सकते हैं। तो चीनी यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है और एक बाउल यहाँ पर मैं ले रही हूँ पानी का। तो अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। चीनी का सिरप पहले से बना होना, चाहे आपको जो मीठी पूरी बनानी है, हलवा बनाना है, तो उसमें ना आपको बहुत सारी चीज़ों की या फिर आप कह सकते हैं कई बार ना ज़्यादा मीठा पड़ जाता है, तो वो चीज़ से बच जाएंगे और बहुत जल्दी आपका काम हो जाएगा। तो आटे में यहाँ पर मैंने मोइन लगा दिया है और अब हम क्या करेंगे, इसमें चीनी वाला जो हमने पानी लिया है ना, उससे आटे को गूंथ लेंगे। बहुत ही बढ़िया सी मीठी पूरी बनकर तैयार होती है। तो मोइन लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और मोइन के लिए आप हल्का सा ना गुनगुना जो है देसी घी का यूज़ कीजिए मीठी पूरी बनाने के लिए। ऑयल वगैरह ना मोइन के लिए आप कम यूज़ कर सकते हैं, पर जब आप समोसे वगैरह बना रहे हैं ना, तब आप तेल या फिर जो है देसी घी या फिर गगन घी का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आटा लगा लिया है। अब अगला हैक है हमारा इसकी रोटी बनाना। बहुत ही बढ़िया से आप इसको ना बेल सकते हैं। कई बार हम क्या करते हैं, हमें लगता है कि बिल्कुल गोल नहीं बनी, पर जब हम जो मीठी पूरी बनाते हैं ना, बिल्कुल एक जैसे हम प्रसाद के तौर पर हमें रोट मिलता है वैसा बनाना चाहते हैं, तो हल्का सा ना वो गोलाई में नहीं बनता, बस उसको थोड़ा सा हल्का मोटा रखेंगे आप। और जब आप उसको थोड़ा मोटा रखेंगे उसके बाद जो मीठी पूरी बनकर आएगी ना, और लो फ्लेम पर जब आप उसको पकाएंगे, इतना टेस्टी ये रोट बनता है ना, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वैसे इसकी पूरी रेसिपी मेरे कुकिंग चैनल पर है, जो हमारा दूसरा चैनल है, तो उस पर मैंने इसकी पूरी रेसिपी दी है, आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूँगी। नेक्स्ट है कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जब भी घर में हमारे कच्चे आलू होते हैं तो उनसे हम बहुत ही बढ़िया सा स्नैक बना सकते हैं। इसमें आपको कुछ नहीं करना, कच्चे आलू को पहले तो एक लच्छेदार फॉर्म ले आनी है, अच्छे से उसको कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करने के बाद आप क्या करेंगे, उसको डालेंगे पानी में। अगर आप थोड़े ठंडे पानी में डालेंगे ना तो उसका स्टार्च निकल जाएगा। अच्छे से पंखे के नीचे सुखा लेंगे। सुखाने के बाद इसको करेंगे फ्राई। जब आप इसको फ्राई करेंगे ना तो इतने ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे, जैसे मार्केट से आप नमकीन वगैरह लेकर आते हैं वो आप घर पर ही बना सकते हैं। तो अच्छे से ना इसको बिल्कुल इसको ना आप मॉइस्चर फ्री कर लेंगे, हल्का सा मॉइस्चर चलेगा, बहुत ज़्यादा नहीं, गीला गीला नहीं होना चाहिए। और पंखे के नीचे सुखा लेंगे। उसके बाद इसको अच्छे से फ्राई करना है और जब ये क्रिस्पी हो जाए ना और आपको बिल्कुल हल्की सी आवाज़ आने लग जाए, तब आप इसको और भी बहुत सारी चीज़ों में मिक्स कर कर इसकी नमकीन बना सकते हैं। तो आज के सारे हैक्स में से आपका फेवरेट वाला कौन सा है मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।